हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे वन प्लस डिवाइसेस के बारे में और आज हम बात करेंगे इसके चार्जिंग के बारे में। काफ़ी सारे लोग का डाउट रहता है, काफ़ी सारे लोग परेशान होते हैं कि भाई जो हम वन प्लस का फ़ोन यूज़ कर रहे हैं उसमें हमें चार्जिंग की प्रॉब्लम आ रही है। वैसे वन प्लस का जो चार्जर रहता है काफ़ी पॉपुलर चार्जर, आप लोग को पता होगा डैश चार्जर। एंड अगर आप लोग को चार्जिंग से रिलेटेड किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम आ रही होगी तो मैं आप लोग को इसका सॉल्यूशन इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। देखिए चार्जिंग में काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आ सकती है, या तो आप लोग का फ़ोन बिल्कुल भी चार्ज नहीं हो रहा होगा, या फिर पहले की तरह स्लो, मतलब पहले फास्ट चार्ज होता रहा होगा, अब स्लो चार्ज हो रहा होगा। ये सब समस्या आप लोग को आ रही होगी, मतलब टाइप ऑफ प्रॉब्लम आप लोग को आ रही होगी। ओके, सो देखिए यहाँ पे दो कंडीशंस हो सकती है, एक हो सकता है सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम, एक हो सकता है हार्डवेयर की प्रॉब्लम। देखिए अगर हार्डवेयर की प्रॉब्लम है तो जाहिर सी बात है आप लोग को फ़ोन को फ़ोन में अगर प्रॉब्लम होगी चार्जिंग की या फिर आपके चार्जर में ही प्रॉब्लम होगी तो फ़ोन को सर्विस सेंटर भेजना पड़ेगा या फिर टेक्नीशियन को दिखाना पड़ेगा। ओके, तो ये कंडीशन है जिससे आप लोग अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, हार्डवेयर की प्रॉब्लम होगी तो। बट अगर सॉफ्टवेयर से रिलेटेड प्रॉब्लम्स होगी तो मैं आप लोगों को इसका सॉल्यूशन एक काफ़ी आसान तरीका बताता हूँ। तो सबसे पहले आप लोग क्या करना है, सेटिंग्स ओपन करना है। सेटिंग्स ओपन करने के बाद हो सकता है चार्जिंग में आप लोग के फ़ोन में कोई बग आया होगा। बग को फिक्स करने के लिए आप लोग के फ़ोन में सॉफ्टवेयर अपडेट पे जाइए, वहाँ पे कोई अपडेट आया होगा, सिंपली आप लोग को अपडेट कर लेना है। अपडेट करेंगे तो काफ़ी चांस है कि आप लोग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, या फिर अपडेट में ही मेंशन कर दिया गया होगा चार्जिंग बग फिक्स। ओके, तो ये यहाँ से भी आप लोग अपनी प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं, या फिर एक बार अपने फ़ोन को आप लोग रीस्टार्ट करके यूज़ करें। ये भी काफ़ी बेटर तरीका है चार्जिंग की प्रॉब्लम को फिक्स करने का। और अगर ये सब ट्रिक काम नहीं करते हैं तो लास्ट में आप लोग को मैं मेन ट्रिक बताता हूँ, जो कि आप लोग को जाना है एडिशनल सेटिंग्स में, बैकअप एंड रीसेट पे, इरेजर डाटा सेकंड वाला जो ऑप्शन रहता है रीसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली, इस पर क्लिक करके आप लोग अपने फ़ोन की जो सेटिंग्स रहती है उसको रीसेट कर लेना है। सेटिंग्स को रीसेट करने में क्या होगा, अगर कोई भी गलत एक्टिविटी हुई होगी तो वो सभी का सभी डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, जिससे आप लोग की चार्जिंग की प्रॉब्लम जो है फिक्स हो जाएगी। अगर सॉफ्टवेयर से रिलेटेड प्रॉब्लम्स होगी तो हंड्रेड परसेंट इस टाइप से आप लोग की प्रॉब्लम फिक्स हो ही जाएगी। और हार्डवेयर का सॉल्यूशन तो मैंने आप लोग को स्टार्टिंग में ही बता दिया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.